बुराई पर अच्छाय की जीत हमेशा से ही हुई है अब यही बुराई हम फब्ली को बॉलिवोड से हटानी है बहुत देगली घटिया मूवीज अब हम लोगों को अपने टेस बदलना होगा और आपने हम सबकी वज़े से ऐसी खराब मूवीज करोड़ो कमा जाती है तो ऐसी ही कुछ बॉलिवोड की टॉप 10 अंडरीटेड मूवीज को आज हम रैंक करने जा रहे है 2016 में आई इस मूवी के बारे में शायदी कुछ लोग जानते होंगे और जो जानते हैं भाई आप लोग भगवान है वैल बस जानने से नहीं मूवी देखनी भी होती है बेसिकली इस मूवी को देखते देखते जितने अंग्जाइटी मुझे हुई है उतरी शायदी कभी हुई हो तो होता ये है कि शौरय जो कि कॉल सेंटर में काम करता है लेकिन एक दिन वो अपने रूम में बंद हो जाता है बेना पानी बिजली और खाने के उपर से चुहे से और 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 राजकुमाराओ सिर की अक्टिंग कते नेक्स नेवल है नमबर नाइन अलिगड़ 2015 में आई ये मूवी एक एक्स्पिरियेंस है मतलब आप इस मूवी को बहुत पसंद करने वाले हो इस उनके लीड रोल में हमें मनोजबाजपई और राजकुमाराओ दिखते हैं जहां मनोजबाजपई जी ने राम चंजरी सीरस जी का रोल प्ले किया है जो कि एक अलिगड़ उनिवर्सिटी में एक प्रोफेसर होते हैं लेकिन कुछ इवेंट्स के चलते इनके राइफ बिल्कुल चेंज हो जाती है ये मूवी हमें दिखा देती है कि कैसे LGBT कम्यूनिटी चीज़ों को फेस कर रही है और कितना भेदबाव है उन्हें लेकिन मनुझ बासपेसर की परफॉर्मेंस इस मूवी में बेहर्ज अवर्दस्त है आखो देखी 2014 में अई ये मूवी काफी अंडरेटिड है और काफी अच्छी भी इस विम को डायट गया है रज़त कपूर ने और इस सिल्म में हमें संजय मिश्रा भी दिखते हैं जिनकी अक्तिंग बेहर्द लाजवाब है कुछ ऐसी ही लाजवाब परफॉर्मेंस जी है इन्होंने इस मूवी में भी यह मूवी वैसे यूट्यूब पर भी अवेलिबल है अगर आपने नहीं देखी तो जाओ और देखो स्चोरी बहुत ही ब्यूटिफुल है होता यह है कि राजश बाउजी जो कि अपने लेक फिफ्टीज में होते है और एक नॉर्मालाइज जी रहे होते है लेकिन कुछ इवेंट के चलते हैं इनके लाइफ बिल्कुल चेंज हो जाती है और वो ठान लेते हैं कि वो उसी चीज़ पर बिलीब करेंगे जो देखेंगे 2017 में रिलीज हुई इस सिल्म में हमें संजय मिश्रा, रणवीर शोरे, एज़ी ट्रोल्स में दिखते हैं और दोनों ही बिहद अनरेटेड और दवर्दस टेक्टर्स हैं बिसिकली ये मुवी बेज है क्लाइमिट चेंज के थीम पर, मतलब हमें इसमें पता चलेगा कि कैसे एक फार्मर पर क्लाइमिट चेंज का बुरी तरह असर पड़ता है हमारे इंशेट इंडिया में सॉयल और नेचर को पूया जाता था लेकिन इस मॉडरन जमाने में सब बस अपना कमफर्ट ही देखते हैं जिससे हमने अपने आस पास सब कुछ बहुत ही जादा पॉलिटेट कर दिया है नमबर 6, अगली 2013 में आई इस मॉडी को डाइट किया है अनुरा कशब ने और जहां ये नाम आ जाता है लोगों को खुद पता है जाता है कि मुवी में क्या दिखने वाला है और ये मुवी एक अलगी लेवर की थ्रिलर फिल्म है तो होता है कि एक रड़की क्रिणाप हो जाती है फिर लग जाते हैं थिपलिस वाले इस केस को सॉल्फ करने में लेकिन सिर्फ इत्रह ही नहीं अभी बहुत दोगे इस मुवी में जो इस क्रिणापिं का फायरा भी उठाते है प्लस नुरा कशब ने इस मूवी के दरी हमें काफी कुछ दिखाया है कि कैसे एंडिया का पुलिस सिस्टम काम करता है और कैसे ये दिने कितनी मतलबी है नमबर फाइब सोन चिडिया एक मार्च 2019 में रिलीज हुई ये मूवी एक मास्टर पीस है और इस चीज प्रूफ हो जाती है इस मूवी में एक से बढ़कर एक एक्टर से और इस फिल्म की स्टोरी से प्लसी पूरी मूवी बुंदेली लेंग्विज में है ये मूवी हमें सेर कराती है चंबल की घाटी पर जहा कुछ दक्यात है और उनका लीडर है मान सिंग जो कि एक प्रिस इंकाउंटर में मारा जाता है और उसके चलते इन दक्यातों का गुरूप दो में डिवाइट हो जाता है एक लगना जो कि एक नई जिन्दी की शुरू करना चाता है अपने आपको पुलिस के हवाले करने के बाद और एक वखील सिंग जो पहले की ही तरह बागी दर्म को साथ लेके चलना चाता है नमबर फूर नैंटीन सेवंटीवन दोजार साथ में अई ये मूवी नैशनल फिल्म अवाड जीच चुकी है अगर आपने ये मूवी नहीं देखी तो आप एक ऐसी मूवी मिस कर रहे हो जहाँ आपको एकदम रियल एक्टिक दिखने वाली है यूटीब पे ही अवेलिबल है ये मूवी तो ये मूवी एक टूस्चोरी पर बेस्ट है 1971 में जो इंडो पाकिसान वार हुई थी उसके चलते हमारे देश के जवान पाकिस्तान में एदा प्रिजनर रख ले जाते है लेकिन अब यही से हमारे इन सोलजर्स का स्ट्रगल दिखाया है कि वो वहाँ से कैसे निकलते हैं और क्या मुसीबत आती है 2018 में आई यह हॉरर फिल्म आप मेंसे कई लोगों ने देखी होगी और अगर नहीं देखी तो यह मुवी बागी हॉरर मुवी से कही ज़्यादा हटकर है इसमें वही कोई भटकती आत्मा या पुरानी हवेली का कोई भूत नहीं है बलकि इसमें हस्तर और यह फिल्म हमें एक सीख भी देखे जाती है कि लालस बुरी वला है 2015 में आई यह मुवी बहुत ही अच्छा मेसेज देखे जाती है कि कभी भी हार मत माने चाहे कैसी भी सिचुईशन क्यों ना हो इस मुवी में हमें दो अलग शोरी जिखती है एक देवी पाठक की जिनने ब्लैकमिल किया जा रहा है और एक दीबक कुमार की जो कि एक लोवर कास्ट के है और उन्हें एक हाई कास्ट की रड़गी से प्यार हो जाता है अब इस मुवी की जई स्टोरी है वो नेस लेवल की है साथी साथ इस मुवी में जितने भी अक्टर्स हैं सब एक से बढ़कर एक है प्लस जो लोकेशन ली है वारण असी की हमें एक अलगी सार पर ले जाती है नमबर वन पान सिंग तोमर 2012 में अज ये मुवी एक बियोग्रफी है एक अथिलीट की जो कि एक सोजर भी होते हैं इंडियन आर्मी में प्लस उन्होंने गोल्ड मैडल भी जीता होता है इंडियन नैशनल गेम्स में लेकिन इतने कुछ के बाद भी उन्हें फोर्स किया जाता है एक डकैद बनने के लिए इस मुवी में इर्फान सर ने क्या ही एक्टिंग की है बदब क्या ही बोलो ला इर्फान सर की हर एक मुवी में परफॉर्मेंट जबरदस्ती रहती थी लेकिन मैं बात करूँ इस मुवी में इनकी परफॉर्मेंट के बारे में तो इन्होंने इस उनको नेक्स डावल पर बाचाया है बीहड में बागी होते हैं डकेट मिलते हैं पार्लामेंट में